नमस्कार, मैं ARJUN TUKARAM LAD, TGT Hindi, Jawahar Navodaya Vidyalaya, Barpeta, Assam. आज मैं आपके सामने एक नया विषय, नया सब्जेक्ट लेकर उपस्थित हूँ और उस विषय का नाम है व्याकरण परिभाषा एवं परिचय। बच्चों, ये बहुत ही महत्वपूर्ण सब्जेक्ट है। कक्षा पहली से लेकर कक्षा आठवीं तक ये सब्जेक्ट बार-बार पढ़ाया जाता है और इस विषय से संबंधित जानकारी चाहे पहली कक्षा, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठी, सातवीं, आठवीं, नौवीं बच्चों को अगर पूछते तो भाषा क्या है, तो बच्चा इधर-उधर देखने के लिए लगने लगता है कि भाषा क्या है। बच्चों, ये लैंग्वेज क्या है, लैंग्वेज की परिभाषा क्या है, सही अर्थ में उसके बिना तो हमारा इतना सा भी काम कंप्लीट नहीं होता है, तो ये है क्या चीज, उसके बारे में जानना बहुत आवश्यक है। वैसे देखा गया तो संस्कृत भाषा में इसकी विस्तृत और विशाल व्याख्या की गई है, लेकिन हम परीक्षा की दृष्टि से या विद्यार्थी की दृष्टि से या विद्यार्थी के संबोध स्पष्ट करने हेतु हम यहाँ संक्षिप्त रूप से इस भाषा एवं परिचय के बारे में आज बात करेंगे। विशेषतः कक्षा आठवीं, कक्षा सातवीं और कक्षा छठी क्लास के बच्चों के लिए बहुत ही उपयोगी है, क्योंकि इनके ऊपर बार-बार प्रश्न आ जाते हैं। तो भाषा एवं परिचय देता हूं, साथ ही साथ आपको बताना चाहता हूं कि ये प्रतियोगिता, पेन लेता हूं पहले, ये प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण तथा उपयोगी टॉपिक है। विषय हिंदी व्याकरण, पाठ का नाम है व्याकरण परिभाषा एवं परिचय। व्याकरण की भी परिभाषा है और उसका परिचय हमें देना है। बच्चों, भाषा अभिव्यक्ति का सर्वोत्तम साधन है, जिसके बिना हम आ, कुछ भी अभिव्यक्त नहीं कर पाएँगे, कुछ भी बोल नहीं पाएँगे, कुछ भी कह नहीं पाएँगे, अपने विचार दूसरों को दे नहीं पाएँगे। तो भाई, अगर हमारे विचार हम जैसे कि वैसे दूसरे लोगों के पास तक नहीं पहुंचाएँगे तो उसका कोई मीनिंग नहीं निकलेगा, तो कोई महत्व नहीं है। दूसरों तक अपने मन के भाव या विचार पहुंचाने और भाषा को व्यवस्थित रूप देने का कार्य अगर कौन करता है तो वो है व्याकरण। अगर वो काम कौन करता है तो व्याकरण करता है, और व्याकरण ही किसी भाषा के मानक रूप को स्थिर करता है या उसका निर्धारण करता है। इसलिए व्याकरण का भाषा में अनन्य एक बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान व्याकरण में है। तो इसलिए व्याकरण के बारे में जानकारी या व्याकरण के बारे में एक अलग से जानकारी हम यहां लेना चाहेंगे। भाषा क्या है? बराबर, व्याकरण समझने से पहले हमें भाषा क्या है यह समझना बहुत आवश्यक है, नहीं तो हम किसकी जानकारी लेंगे? भाषा और व्याकरण का गहरा संबंध है, उसके बिना ये नहीं, इसके बिना ये, भाषा ही नहीं तो व्याकरण की जरूरत क्या है? भाषा है इसलिए व्याकरण की आवश्यकता है। क्यों? क्यों देखिए भाषा क्या है, तो भाषा शब्द की उत्पत्ति अगर हम देखते हैं संस्कृत की भाष धातु से हुई है। इसका अर्थ है वाणी। इसका अर्थ क्या है? वाणी। जो कुछ हमारे मुख से बोला जाता है वाणी। अगर हम संस्कृत के ग्रंथों में, संस्कृत व्याकरण के ग्रंथों में जाएंगे तो हम दिन भर इसके बारे में पढ़ सकते हैं, इतनी विस्तृत जानकारी वहां है। लेकिन हम इसका छोटा सा रूप, एक अंश यहां दे दिया है। भाषा वह साधन है, परिभाषा देखिए इसकी, भाषा वह साधन है जिसके माध्यम से मनुष्य अपने भावों तथा विचारों का आदान प्रदान करता है। आदान प्रदान, मैंने एक शब्द बोल दिया, अगर सपोज हमने मोबाइल फोन पर बात करने लगे, मोबाइल फोन पर बात करते करते हम ओनली उधर से ही कुछ बातें आ रही है, इधर से ही हम बोल रहे हैं, मजा आएगा क्या? नहीं है। हम हाँ बोलते तो वो भी हाँ बोलते, हम कहाँ हैं बोलते तो मैं इधर हूं बोलते। मतलब ये क्या है, मैंने जो पूछा उसका आंसर उन्होंने दिया, मतलब मैंने दिया और उन्होंने भी दिया, मतलब लेन और देन है कि नहीं, लेन और देन, लेन देन का किसके लेन देन का, तो विचारों का लेन देन, अपने भावों का लेन देन किसके माध्यम से होते हैं, उसके लिए भी एक माध्यम है। सपोज मुझे गुवाहाटी चले जाना है, गुवाहाटी जाने का माध्यम मेरी गाड़ी है, मुझे गुवाहाटी जाना है लेकिन उसका माध्यम क्या है, गाड़ी है। मुझे कुछ बोलना है लेकिन उस बोलने का माध्यम क्या है, भाषा है। तो ये लेन देन को भाषा कहते हैं। देखिए विचारों का आदान प्रदान करता है, विचारों के लेन देन के माध्यम को ही क्या कहते हैं, भाषा कहते हैं। बच्चों इस प्रकार की परिभाषा लिखो बोल के आपको प्रश्न आता है। तो सबसे महत्वपूर्ण क्या है, भाषा वह साधन है जिसके माध्यम से मनुष्य अपने भावों तथा विचारों का आदान प्रदान करता है। यहां तक भी अगर आपको यह नहीं आता है तो विचारों के लेन देन के माध्यम को भाषा कहते हैं। ये दूसरी परिभाषा भी हम दे सकते हैं। अगर एक परिभाषा है तो ये दूसरी, इसको भी अलग कर सकते हैं। कैसे? भाषा वह साधन है जिसके माध्यम से मनुष्य अपने विचारों का आदान प्रदान करता है। एक, या भाषा विचारों के लेन देन के माध्यम को ही भाषा कहते हैं। विचारों का लेन देन के माध्यम को भाषा कहते हैं। तो ये माध्यम बहुत महत्वपूर्ण है, जो मैं आपको बोलकर वीडियो बनाकर आपके पास पहुंचा रहा हूं। ये भी भाषा ही माध्यम है जिसके कारण आपको घर बैठे बैठे यहां पढ़ाए गए वीडियो आपको देखने के लिए मिल रहे हैं। है ना सौभाग्य की बात? ये किस, किसके कारण हो पा रहा है? भाषा के कारण हो पा रहा है। अब देखिए, हम यहां देखते हैं कि व्याकरण और परिभाषा देते समय भाषा के मुख्य रूप कितने हैं। भाषा के रूप, अब भाषा के रूप अगर देखो, मुख्य रूप हमें जितना पढ़ाया गया, हम तो बोलते हैं भाषा के मुख्य रूप दो, लेकिन मैंने यहां तीन दिए। तो सबसे पहले अगर भाषा का विकास हम देखते हैं, वहां नहीं जाना है ज्यादा, लेकिन आपको बताता हूं कि भाषा का एक सबसे महत्वपूर्ण जो रूप है वह है मौखिक। प्रत्यक्ष तथा सामने बैठकर व्यक्ति से बातचीत हम करते हैं अथवा उसको भाषण देते हैं या अपने विचार प्रकट करते हैं। तो ये विचार प्रकट करने का जो साधन है, हम देखिए भाषा तो है, लेकिन अपने मुख के द्वारा उसको सीधा अपने विचार देते हैं और ये उच्चारित भाषा को ही मौखिक भाषा कहते हैं, जो ओनली मुख से बोली गई है। एक साधन है अपने विचार दूसरों तक पहुंचाने के लिए। हम एक तो बोलते हैं, भाषण देते हैं, कहानी सुनाते हैं। ये क्या है? हमारे भाषा के रूप में ये मौखिक रूप है। सिर्फ मुख से जो दिया जाता है संदेश उसको मौखिक रूप। और दूसरा एक माध्यम है अपने विचार व्यक्त करने के लिए हमें बोलने की आवश्यकता नहीं है, बस एक कागज पर अपने विचार प्रकट करो और दे दो, पत्र लेखन है कि नहीं, चिट्ठी लेखन। आप बोलेंगे पत्र और चिट्ठी में क्या अंतर है? अंतर है जो आप समझते। जब देखिए, जब व्यक्ति अपने विचार लिखित रूप में प्रकट करता है तब उसे भाषा को लिखित भाषा कहते हैं। पत्र लेखन है, जो भी लिखकर चिट्ठी में इधर उधर दे रहे हैं वो पत-, मतलब लिखित रूप है, ये किसी को समझ में नहीं आता है, चुपचाप लिख दो दे दो। और तीसरा है सांख्यिक, सांख्यिकित भाषा। इशारों के माध्यम से भी आ, हम अपने विचार प्रकट कर सकते हैं। जैसे क्रिकेट का मैदान है, क्रिकेट के मैदान में मैच चल रहा है, अगर अंपायर को बोलना है कि छह रन, ग्राउंड में बोलने के बाद भी वहां जो दूर बैठे हुए लोग हैं उनको कैसे समझ में आ जाएगा कि ये छह रन है बोल के, कितना ही चिल्लाए तो आवाज वहां तक पहुंचेगी नहीं। उन्होंने क्या कर दिया, सांकेतिक भाषा का प्रयोग कर दिया और छह रन के लिए हाथ दो ऊपर कर दिए। व्हाइट बॉल गया, white, no ball, no ball, है कि नहीं? तो ये सांकेतिक भाषा का भी प्रयोग होता है। इसलिए मैंने ये भाषा के जो मुख्य रूप है वो तो मौखिक और लिखित तो है ही है, लेकिन सांकेतिक भाषा भी है। किसी किताब में आपको ये दो ही मिलेंगे, किसी किताब में ये सांकेतिक मिलेंगे। लेकिन अगर प्रश्न आता है सांकेतिक भाषा के रूप कितने हैं, मल्टीपल चॉइस में इस प्रकार का क्वेश्चन आता है और वहां ऑप्शन अगर होते हैं कि चार, पांच, दो और एक, अगर ऐसा होता है तो आप दो को राइट कर सकते हैं, क्योंकि मुख्य रूप में ये मौखिक और लिखित है, बाद में ये सांख्यिकी भी दिया जाता है। देखिए, उसके बाद हमें भाषा देखने के बाद तुरंत हमें और एक संकल्पना को देखना पड़ता है जो महत्वपूर्ण है, क्योंकि जिसके बिना भाषा लिखना असंभव काम है। देखिए, उसका नाम है लिपि। यह भी प्रश्न आता है आपको बच्चों, लिपि किसे कहते हैं? लिपि का शाब्दिक अर्थ होता है लिखित या चित्रित करना। ध्वनियों को लिखने के लिए जिन चिन्हों का प्रयोग किया जाता है, चिन्ह होते हैं, उनका प्रयोग किया जाता है, लिपि कहते हैं। हिंदी भाषा की लिपि देवनागरी है, ध्यान रखिए। क्वेश्चन आता है हिंदी भाषा की लिपि का नाम क्या है? देवनागरी है। अंग्रेजी भाषा की लिपि का नाम क्या है? रोमन है, ठीक है नहीं? तो हमारे भारत में अगर देखते हैं या आसपास की भाषाओं को हम देखते हैं, जैसे मराठी है, कोंकणी है, बोडो है, बाद में हम देखते हैं कि पंजाबी लिपि, गुरुमुखी लिपि है, तो ये लिपियों के नाम है, उसका चार्ट अलग से हम बनाकर आपको दे देंगे। देखिए, छात्र व्याकरण शिक्षण के उद्देश्य अगर हम स्पष्ट कर देते हैं, ये पहले मुझे समझाना बहुत आवश्यक था, मैंने आपको समझा दिया। भाषा किसे कहते हैं, भाषा के मूल रूप कौन से हैं, लिपि किसे कहते हैं, उसके बारे में जानकारी दी। फिर हम आते अपना जो प्रमुख विषय है वो है व्याकरण एवं परिचय, इस विषय पर आ जाते हैं। सबसे पहले कि व्याकरण के उद्देश्य क्या है, तो भाई व्याकरण के जो उद्देश्य है छात्रों को शुद्ध बोलने, लिखने तथा पढ़ने के लिए प्रेरित करना या प्रेरणा देना, या छात्रों को शुद्ध भाषा के प्रयोग से अवगत करना, या व्याकरण के द्वारा व्याकरण के अंगों से अवगत करना, ये हमारे मुख्य उद्देश्य है। मुख्य उद्देश्य क्या है कि भाषा को शुद्ध रूप देना यह हमारा मुख्य उद्देश्य है कि भाषा बोलनी कैसी है, भाषा लिखनी कैसी है और भाषा को या किताब को पढ़ना कैसे है, किस आवाज में पढ़ना है, कहां रुकना है, विराम चिन्ह का प्रयोग कहां करना है, ये सब कुछ जानकारी व्याकरण देता है। इसलिए व्याकरण बहुत ही महत्वपूर्ण है। हाँ, अगर व्याकरण नहीं होता है ना, इस प्रकार बिना लगाम का घोड़ा, बिना ब्रेक की गाड़ी संभालना मुश्किल हो जाता है, वैसे व्यक्ति को संभालना मुश्किल हो जाएगा बिना व्याकरण से, नहीं वो बोलता ही जाएगा। हाँ, देखिए व्याकरण की परिभाषा सबसे पहले देखते हैं, आपको ये नोटबुक में लिखनी भी है। व्याकरण शब्द का शाब्दिक अर्थ है विश्लेषण करना, अंग्रेजी में उसको ग्रामर भी कहते हैं आप, लेकिन असली परिभाषा क्या है ये? व्याकरण वह शास्त्र है जो किसी भाषा के शुद्ध रूप को लिखने और बोलने के नियमों का ज्ञान करवाता है। व्याकरण वह शास्त्र है जो किसी भाषा के शुद्ध रूप को लिखने और बोलने के नियमों का ज्ञान करवाता है, इसे ही व्याकरण कहते हैं। ये परिभाषा है, परीक्षा में अगर पूछती है तो आप लिखना है। तो आप फिर आ जाते हैं कि हम व्याकरण का विश्लेषण करने के बाद हमें पता चल देता है, या व्याकरण का विश्लेषण हम कई स्तरों के ऊपर कर देते हैं, व्याकरण का विश्लेषण कई अंगों के द्वारा कर देते हैं। तो इनके ही व्याकरण के जो प्रमुख अंग या प्रकार कहते हैं, वही व्याकरण के मुख्य तीन अंग हैं। अलग-अलग किताबों में अलग-अलग अंग दिए, कोई किसी ने पास दिए हैं, पद विचार भी दिया, किसी ने छंद विचार भी दिया, तो अलग विचार यहां दिए हैं, लेकिन मुख्य अंग आपको ज्यादा से किताबों में ये मिलेंगे, और ये है एक वर्ण विचार, एक शब्द विचार और वाक्य विचार। इनसे पता चल जाता है कि वर्ण विचारों में क्या दिया जाएगा, है कि नहीं। वर्ण विचार में, वर्ण विचार के अंतर्गत वर्ण के भेद कितने हैं फिर, है ना। वर्ण आ गया, वर्ण की परिभाषा देनी पड़ेगी, वर्ण के भेद स्वर वर्ण है, व्यंजन वर्ण है, वर्ण के भेद देने पड़ेंगे, उनके उच्चारण, उनके प्रयोग, उनके नियम, सबका विस्तृत जानकारी अगर किसमें मिलेगी, वर्ण संबंधित, तो वर्ण विचार के अंतर्गत मिलेगी। एक व्याकरण ये आ गया, मतलब आधा व्याकरण आ गया। बाद में वर्ण से शब्द का निर्माण हो गया, तो फिर शब्द आ गए, शब्द के प्रकार आ गए, शब्द की परिभाषा आ गई, शब्द के प्रकार आ गए, शब्द का उपयोग आ गया, सार्थक शब्द, निरर्थक शब्द, स्रोत के आधार पर शब्द के भेद, रचना के आधार पर शब्द के भेद, प्रयोग के आधार पर शब्द के भेद, अर्थ के आधार पर शब्द के भेद, इतना सारा व्याकरण इसमें आ गया। मतलब ये शब्द के बारे में समुचित जानकारी, और फिर आते वाक्य के बारे में जानकारी, वाक्य, वाक्य भेद, वाक्य परिभाषा या वाक्य प्रयोग, उनके नियम, विचार का जो चिंतन और मनन है इसके अंतर्गत आ जाता है। तो इतना सब कुछ आने के बाद अब देखिए वाक्य, मैं हमेशा बोल देता हूं वाक्य, ये रचना के आधार पर वाक्य, अर्थ के आधार पर वाक्य, इनके बाद मतलब वाक्य आ गया, शब्द आ गया, वर्ण आ गया, तो लगभग सारा व्याकरण आ गया। हम व्याकरण में पढ़ पढ़ कर क्या पढ़ते हैं, जैसे शब्द विचार में हम देखते हैं शब्द के भेद कितने हैं, कितने, वैसे देखा गया तो पांच और तीन आठ, कौन से, उसमें भी दो भेद है, विकारी शब्द, अविकारी शब्द। विकारी शब्द में चार, अविकारी में चार, कुल मिलाकर आठ। और आठ शब्द के भेद से मुझे लगता है कि आधा व्याकरण तो हो जाता है, ठीक है नहीं। जैसे संज्ञा शब्द है, सर्वनाम शब्द है, विशेषण शब्द है, क्रिया शब्द है। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, इसमें तो आधा ग्रामर है। फिर अविकारी शब्द में आधा ग्रामर है, वाक्य में लगभग इसके अंगों का अगर हम विचार करते हैं तो हमारा व्याकरण यहां कंप्लीट हो जाता है, इसीलिए ये व्याकरण के अंतर्गत आता है। तो बच्चों आज मैं आपको इतना ही देना चाहता हूं, क्योंकि व्याकरण एवं उसका परिचय ये सबसे छोटा सा टॉपिक लेकिन बहुत ही महत्वपूर्ण था आपके लिए। तो गृह कार्य के रूप में अगर क्वेश्चन लेते हैं आप तो भाषा किसे कहते हैं, भाषा के कितने रूप हैं, लिपि किसे कहते हैं, व्याकरण किसे कहते हैं, व्याकरण के प्रमुख अंग कितने हैं, इतने प्रश्नों का उत्तर आपको आराम से मिलेगा। आप इन प्रश्नों के उत्तर लिखिए और आगे बढ़ते जाइए, क्योंकि आगे अभी इससे संबंधित वीडियो कौन-कौन से आ सकते हैं ये आपको भी पता है। तो आने वाले वीडियो में फिर से हम मिलेंगे, तब तक के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।